हाई गाईज नमस्ते आप सभी का मेरी चनल बोल्ड फ्लावर्स सव्गरण सबस्टेर टर पर स्वागते गाईज आप सब कैसे हो आप आप सब ठीक होंगे गाईज तो आज क्या मैं रेडिंगे काईज कि आपके पार्टनर की करन फेलिंग आपको लेकर आज की क्या है तो अपस के पिर पैल दैख लिए फिर अपने आंकें बन कर कोसे यह तिन से ओल में को पैल दिखाई दिखाई दे रही वही आपके पायल रहेगी है। This is a general reading तो किसी भी वर्ग देखेंगे आप आपके साथ counterpart करेगी।ikes चले strong करते हैं गाइज अब जसके नम्हें पाइलवन चूस किये तरह देख लेते हैं कि आपके पार्टनर की करन्फिलिंग आपको लेकर किया है तो इसके लिए हम आपकी करन फिलिंग देखेंगे काई सब्सक्राइब फिर आपके पार्टनर की यूनिवर्स इतने सारे काड़ पॉपफ हो रहे हैं जिस्ट वर निट ऑके यूनिवर्स डिवाइन पाईवन जिसकसी ने भी चूज़के हैं उनके उनकी अपनी करन फिलिंग आज की क्या है 2 of sword okay last card है हमारे पास 10 of pentacle okay bottom of the deck हमारे पास है guys ace of pentacle okay अब आपके partner की current feeling आपको ले करकिया है आज की today is your partner's current feeling universe divine pile one the sun okay blossoming abundance that's good the thinking woman okay or last card हमारी पासगा इस अप्री सेस्ट आमेजिंग bottom of the deck हमारे पास है गाईज all tied up okay तो गाईज आपके आपकी एनरजी इस सब कप है गाईज गाईज तो आप सोच रहे गाईज कि कास अभी मेरा पार्टनर अभी मेरे साथ होता तो मैं उसको अपने दिल के सारी बाते बता देती और उनको कहती कि मैं आपको बहुत प्यार करती हूँ या बहुत प्यार करता हूँ और मुझे आपके उपर बहुत ज़दा भरुसा है और मैं आपका अभी भी इंतिजार कर रही हूँ या कर रहा हूँ तो इस तरह से आपकी आज की फिलिंग रहे है कि गाईज और आपके पार्टनर की आज की फिलिंग है गाईज की दसन का कारा गया है तो गाईज वो आपको लेकर बहुत ज़दा खुस रहते हैं जब से आप उनकी लाइफ में आयो हो तब से उन्होंने खुस रहना सिखा आई पहले वो इतना ज़्यादा खुस नहीं रहते थे जितना अभी उन्हें लगता है कि मुझे पास सारी खुसी आ गई है अब मुझे पास किसी भी किसी भी चीज की कमी नहीं है आप हो तो मेरे पास सब कुछ है इस तरह से वो आज की उनकी फिलिंग है आपको लेकर King of Saut का कार बता रहा है कि आपकी फिलिंग यह है काईस कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो कि आपके पाटनर आपको लेकर क्या डिसिजन लेंगे आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ कि उनको समझ में आए कि वो मेरे लिए कुछ भी तो डिसिजन लीजिए मतलब छोटा मोटा ही डिसिजन लीजिए लेकिन वो कुछ भी नहीं कर रहे है इस वज़़े से आप परिसान हो रहे हो और यहां जी यह बादल दिख रहे है काईस वो यहीं बता रहे है कि आप थोड़े चिंतित हो रहे हो थोड़े स्ट्रेस में जा रहे हो कि अब मैं क्या करूँ कि मेरा पार्टनर मेरे लिए डिसिजन ली और ब्रोसमिंग अबर्नेंस का काड़ यह आया है काईस आपके पार्टनर का तो आपके पार्टनर की आज की फिलिंग यह है काईस कि वो आज पूरे दिन आपको लेकर सोचने वाले है आज उनको सिर्फ आपके बारे में ही सोचना है क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि जब से आप उनकी लाइब में आई हो तब से उन्होंने एक feeling महसुस की है आपके साथ जो एक connectivity महसुस की है उन्हें एक gut feeling आ रही है आपके साथ कि आप ही उन्हें के partner हो ओकी इस तरह से आज वो सोचने वाले हैं आपको लेकर two of swords का card आप भी कहें guys कि आप बहुत ज़्यादा इमस्नल होने वाले हो आप देख सकते हो पीछे पानी है तो आप बहुत ज़्यादा इमस्नल होने वाले हो और दो situation में फसा हुआ महसुस करोगी क्योंकि आपके partner आपको लेकर decision नहीं ले रहे है और आपके partner ने आपको साइब blog भी किया है और अब वो आपके साथ बात भी नहीं कर रहे है इस वज़़ए से आप बहुत ज़्यादा फिक्र कर रहे हो कि आपके partner आपको लेकर क्या आगी decision लेंगे उनका next move क्या होगा मेरे लिए इस सारी सिंदा आपको गेर रही है guys ओकी और आपके partner की आज की feeling है guys thinking woman तो guys वो भी आपको लेकर ये इस तरह से वो आपको positive सोचते सोचते फिर यहां रुख जाएंगे और वो आपको लेकर सोचते सोचते negativity में चले जाएंगे उन्हें बस यही है कि अभी मैं आपको लेकर कोई decision नहीं ले सकता हूँ और वो भी third party है guys उनकी family इस वज़े से वो अभी अपने आपको बहुत जादा career में stable बनाना चाहते है stability लाना चाहते है और फिर वो आपको लेकर decision लेना चाहते है इस वज़े से वो अभी आपको सीफ यहीं कह रहे है कि आपको थोड़ा मेरा इंतिजार करना चाहिए मुझे थोड़ा वक्त देना चाहिए धेरियों बनाना चाहिए और थोड़ा मेरे उपर विश्वास करने के ज़रूरत है मैं आपके लिए जल्द ही decision लोंगा आपको थोड़ा मेरा इंतिजार करो Ace of Pentacles, Water Mountain Deck आये है guys और All Tide Up का कार्ड आपके पार्टनर की energy है तो guys आप इंतिजार करें कि आपके पार्टनर आपको उफर दे और वो बहुत ज़्यादा अपने केरियर में इतना ज़्यादा फसे हुए है और उनकी family भी पता है उनको कि उनकी family मना करेगी इस वज़े से उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो चारो और से गेरे चुके है गेरे में आ गए है और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ और इस situation से कैसे बाहर निकलू इस चक्रवी उसे कैसे बाहर निकलू ओके इस वज़े से वो अभी कोई भी decision नहीं लेना चाहते है तो आपके partner की current feeling आपको लेकर यही है काईस कि अभी वो आपको थोड़ा धेरिया बनाकर चलने के लिए कह रहे है उनके उपर विश्वास करने के लिए कह रहे है और मेरा इंतिजार किजिए मैं जल से जल आपको लेकर decision लूँगा बस यही है काईस और यहाँ male female कोई third party नहीं है काईस यहाँ third party है उनकी family और उनकी carrier में थोड़ी problem अभी है काईस यह दोनों का combination बता रहा है काईस कि उनकी carrier में थोड़ी वो situation में फसा हुआ मैसुस कर रहे है तो इससे वो जल्दी बाहर निकल आएंगी चली message दिखते हैं काईस आपके partner की कि वो आपको क्या message देना चाहते है you make my heart warm and happy you are my sunshine तो आपके partner आपको कह रहे है कि आप मेरे heart को बहुत ज़्यादा खुस और बहुत ज़्यादा जिन्दा दिल करते हो और आप मेरे sunshine हो और sorry for background noise guys please don't doubt my love for you तो आपके partner आपको कह रहे है कि मेरे प्यार के उपर आप doubt मत किजिए मैं आप ही को प्यार करता हूँ या करती हूँ ओके promises are easy to keep when the trust is mutual and love is internal तो आपके partner आपको कह रहे है कि वादा करना promise करना बहुत ही easy होता है लेकिन एक दूसरे के उपर trust करना वो बहुत ही खास होता है और love is internal मतलब कि प्यार दोनों तरफा होना चाहिए और विश्वास दोनों तरफा होना चाहिए आपके partner आपको कह रहे है मतलब आपके partner आपको कह रहे है कि मैं आपको वादा करूंगा और फिर वो मैं promises आपको नहीं निबा पाऊंगा तो मुझे बहुत ही बुरा लगेगा आपको जितना बुरा लगेगा उससे भी ज़ादा मुझे बुरा लगेगा इस वज़े से मैं आपको promises नहीं देना चाहता हूं आप मुझे पर विश्वास कीजे हम दोनों तरफा हमारा प्यार दोनों तरफा ही तो हम दोनों एक दिन जरूर मिलेंगे आपके पार्टनर आपको कह रहे है Sorry for love guys My love is eternal तो guys अब मुझे कुछ कहने के जरूरत है आपके पार्टनर का प्यार बहुत ही ज़्यादा कह रहा है guys I love the way you hold me Touch me, kiss me तो आपके पार्टनर आपको कह रहे है कि जब आप मुझे hold करते हो, पकड़ते हो, छूते हो और kiss करते हो, ये मेरे लिए बहुत ही खासी Your love is all I need to feel complete तो आपका प्यार मुझे सभी तरह से complete feel कराता है guys When it's real, you can't walk away तो यहाँ आपके पार्टनर आपको कह रहे है guys इसकी आप मेरे मुझे ही प्यार करते हो, मेरे लिए real हो, तो आप मुझे छोड़कर नहीं जाओगे तो वो आपको इंतिजार करने के लिए कह रहे है, okay चलिए यहाँ से कुछ देख लेते हैं चिप से helpful, तो आप बहुत ज़्यादा helpful हो guys उनको अच्छा लगता है यह capable, आप बहुत ही ज़्यादा capable हो मतलब, सभी work में capable हो होस्यार हो, clever हो, okay experience, तो guys आप दुनों ही experience हो, मतलब आपकी दोनों की ही सुच बुच अच्छे है guys जिस तरह सी यह काड़ा आए है determination, guys तो जब भी आप कोई काम करते हो तो बहुत ही ध्यान लगा कर, conscious होकर determination से काम करते हो guys, okay तो वो उनको बहुत ही अच्छा लगता है guys, okay smart तो उन्हें से लगता है आप smart हो या फिर आपके partner भी smart है okay, आप दोनों ही smart हो rude आपके partner आपको बहुत ज़्यादा आपके partner rude लगते है क्यूंकि वो phone नहीं उठाते है message नहीं करते है और message का answer देने में भी उनको problem होती है okay तो song देख लेते हैं guys okay तुझे प्यार से देखने वाला एक दिल है यह song ही guys okay फूल मांगो ना बहार मांगो आज हमें मालूम हुआ क्या चीज महबत होती है okay तो यह है आपके reading guys अगर आपके reading अच्छे लगी हो तो मेरी चैनल को like करें, share करें, subscribe करें, comment करके ज़रूर बताएं bye guys hi guys अब जिसके से ने भी pile to choose किया है तो चले देख लेते हैं guys कि आपके partner की आज की feeling आपको लेकर क्या है okay pile to discussion ने भी जूज की डिवान बताएं कि sorry पहले आपके energy देखेंगे okay कि आपके energy आज की क्या है आपके partner को लेकर eight of salt okay strength okay the lovers okay the tower okay bottom of the deck हमारे पास है guys the full अब आपके partner की energy हम देखेंगे guys okay आपके partner की आज की current feeling आपको लेकर क्या है universe divine pile to discussion ने भी जूज की रखाई financial constraint okay hostilities okay man holding a heart और एक काड़ और मुझे चाहिए universe victory okay bottom of the deck हमारे पास है guys blossoming abundance nice तो guys यहाँ हमारे पास last में आपका काड़ आया है the tower और आपके partner का काड़ आया है sorry victory okay तो इसका मतलब यह है guys की transformation है guys victory का काड यहाँ आप देख सकते हो 2 प्लस 8 यानी 10 okay तो victory का काड़ भी success का है और tower का काड़ भी success का है मतलब की transformation आप दुनों की life में होने वाला है और मैं आपको बता दू guys की यह जिस किसे की भी energy है वो 10 flame जन्नी में है okay और soul में ठेक guys okay तो उनको क्या करना होता है वो google search के लिजे guys क्यूंकि उनकी जन्नी बहुत ही ज़्यादा long होती है okay और उनमें third party जरूर आती है third party का मतलब होता है guys आपके partner का वक्त carrier उनकी family आपकी family friends आस पास के लोग उनके friend guys आपके friend भी हो सकते है okay उनकी responsibility उनकी family उनकी relative उनकी colleagues कोई male female third party बहुत सारी होती है guys ओके और यहाँ आप दुनों twin frame हो तो third party तो होनी है guys ओके और आप दुनों के रिष्टे में third party है guys कुछ लोगों के लिए उनकी family और कुछ लोगों के लिए guys आपके partner की career क्यूंकि आपके partner की career अभी ठिक ठक नहीं चल रही इस वज़े से वो बहुत ज़दा stressful अपने आपको महसूस कर पा रही और वो केरियर में लड रहे है मतलब करियर में आगे बढ़ने के लिए वो बहुत ज़दा महनत कर रहे है इस वज़े से वो अभी सायद आपके साथ बात नहीं भी कर रहे हो और आप दोनों अभी suppression में भी चल रहे हो guys तो यहां मैं आपको बता दू guys कि आपको इंतिजार ही करना है और आपके partner केरियर में बहुत ज़दा फसा हुआ महसूस होने की वज़े से वो आपके साथ बात नहीं कर रहे है इस वज़े से आपके energy यह है guys आपको लग रहा है कि मैं सभी तरह से first जोकी हूँ या first जोका हूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इससे मैं कैसे बाहर निकलूँगा क्योंकि आप अपने partner को इतना ज़्यादा प्यार करते हो गाहिस कि आपके partner को आप छोड़ना भी नहीं चाते हो और आपके partner आपको कोई answer नहीं दे रहे इस वज़े से आप बहुत ज़्यादा अपने आपको stressful मैसूस कर आ पा रहे हो कि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या करें आप दोनों side से first चुके हो आप अपने partner को छोड़ना भी नहीं चाते हो और आप से इंतिजार भी नहीं हो रहा है तो आपको मैं यहीं कहूंगी कि आपको meditation की बहुत ज़्यादा आवसकता है कि आपको meditation करनी चाहिए क्यूंकि आप बहुत ज़्यादा बेचेन हो कि आपके partner आपको message, phone क्यों नहीं कर रहे है तो इस बेचेन को भाहर निकालने के लिए आपको meditation करने की बहुत ज़्यादा आवसकता है meditation करजे, prayam करजे, yoga करजे, suda namaskar करजे चक्रा करजे, चक्रा से आप अपने energy और आपके partner की energy balance कर पाओगे चक्रा किसी के guidance के थू ही कीजे, अपने आप खुद मत कीजे प्लीज, ओके चक्रा किसे के guidance में ही करने चाहिए कितनी minute करने होते हैं, वो भी सब कुछ आता है चक्रा से 15 या 20 minute से ज़्यादा नहीं करने ही इस वज़े से मैंने कहा कि किसे के guidance के थू ही कीजे जिससे आपके energy और आपके partner की energy balance हो और guys, यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि आपकी sacral chakra की energy बहुत ज़्यादा है इस वज़े से आपको बहुत ज़्यादा बेचे नहीं हो रही है और आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि अब मैं क्या करूँ आप अपने partner को भी वही प्यार करना चाहते हैं उनके साथ ही वक्त भी ताना चाहते हैं और वो ही आपके साथ बात नहीं कर रहे हैं इस वज़े से आपको समझ में सारे situation नहीं आ रहे है और आपको एक stuck महसुस कर पा रहे हो आप और मैं आपको यहां बता दो कि आपके partner career में अभी फसा हुआ महसुस कर रहे हैं तो आपको सीव देरिया रखना है इंतिजार करना है उनको पर विश्वास करना है और प्लीज उनके लेकर negative नहीं सोचना है positive ही सोचना है और मैं आपको बता दू कि जो लोग train frame या soulmate नहीं है उनको मैं बता दू guys कि प्लीज आप अपने partner को लेकर effort डालना बन कीजिए effort का मतलब होता है कि आप उनको सामने से message करते हो सामने से phone करते हो वो कोई भी reply नहीं दे रहे और आपको अपने respect की भी पड़ी नहीं है मतलब आपने अपनी respect भी गवा दी है उनके सामने मतलब उनके दिल में आपको लेकर कोई एहमियत ही नहीं है उनके दिल में आपको लेकर कोई respect ही नहीं है आपके phone या message की भी उनके दिल में value नहीं है तो आप बार बार उनके सामने घुटने क्यों टेक रहे हो क्यों उनके सामने जुक रहे हो ये मुझे बताईए guys ओके इस तरह से तो वो नहीं आने वाले मैं तो सिप आपको यहां यही कहूंगी कि आपको दिरे दिरे उनसे दूर होना पड़ीगा मैं आपको move on करने के लिए नहीं कह रहे हूं दिरे दिरे आप उनसे दूर होते चले जाएंगे तब ही उनके दिल में एहमियत आएगी तो कुछ महिने के लिए आप थोड़ा अपने उपर ध्यान दिजे self love कीजे और उनके सामने से message या phone आने का इंतिजार कीजे लेकिन अभी जो आप अपनी तरफ से effort लगा रहे हो वो मत कीजे यहां बहुत ज़्यादा दिख रहे है काई strength का काड़ा ही इसका मतलब यह होता है कि आप सामने से उनको बहुत कुछ दे रहे हो लेकिन बदले में आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है ओके आप soulmate ये तुन फिम नहीं भी हो फिर भी आपको meditation करना चाहिए जिससे आप अपने आपके उपर तो ध्यान दे पाओगे self love कर पाओगे अब मैं आप दुनों का एक आज की ये आपके पार्टनर की energy है काईस जो मैंने आपको बताई लेकिन आपके लिए यहाँ जो एक future का decision आ रहा है तो वो मैं आपको जरू बताऊंगे काईस तो आप दुनों की life में एक transformation आने वाला है उसके बाद आपके partner की energy पूरी तरह से बदल जाएगी और यह transformation कब होगा तो मैं इसके लिए भी बता दू गाईस के transformation हमेंसा अचानक ही होता है suddenly ही होता है उसके बाद आपके partner की सारी energy बदल जाएगी आपको लेकर उनकी life में आपका कितना एहमियत है sorry कितनी respect है कितनी आपकी वो value करते है वो उनको पता चल जाएगा देकिन इसके लिए आपको उनसे थोड़ा दूर होना पड़ेगा तब ही यह cycle complete होगी transformation का मतलब होता है कि cycle complete करना आप इस cycle से कुछ सीखोगे नहीं तब तक यह cycle complete होने वाली नहीं यह भी मैं बता दू काईस आप बार बार वही कलती करते रहोगे effort उनके उपर लगाते ही रहोगे तो यह cycle complete होने वाली नहीं है जब आप उनसे कुछ महिने दूरी कर लोगी दूर हो जाओगे तब यह cycle complete हो जाएगी और वो अपने अंदर अलग महसूस करेंगे उनके अंदर सारी energy उनकी बदल जाएगी और वो आपको प्यार करने के लिए मजबूर हो जाएगी और आपको लग रहा है कि मैं कुछ मैने उनसे दूर हो गई या हो गया तो वो third party में नहीं चले जाएगे आप जो manifest करेंगे वही होगा तो आपको third party manifest नहीं करने है आपको अपने पार्टन आप उनसे कुछ मैने दूर होते हो तो उनके लिए आपको सिफ पोजिटिव ही पोजिटिव सोचना है ओके आपको भगवान से उनको मांगना है first of all second उनके लिए pray करना है कि उनकी carrier में जो कुछ भी problem हो वो solve हो जाए उनके लिए बहुत कुछ positive ही सोचना है आप दुनों ने एक दूसरे के साथ जो वक्त बिताया है वो वक्त आपको positive लेकर ही सोचना है negative होकर नहीं सोचना है तो इससे आप बहार आ जाओगे आज के आपके पार्टनर की एनरजी यही है काई आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी इसमें आप सेल्फ लोग कर जाओगे अपने आपके उपर ध्यान दोगे अपनी एनरजी के उपर ध्यान दोगे कि आपको कितना emotional होना है कितना practical होना है तब आप इससे बहार निकलाओगे चलिए अब आपके पार्टनर की message देखते है guys I miss you आपके पार्टनर आपको कह रहे है कि वो आपको बहुत मीस कर रहे है I am jealous of people who get to see you everyday तो आपके पार्टनर आपको कह रहे है guys कि मुझे बहुत ज़्यादा जलन होती है जब लोग आपको देख पाते हैं और मैं नहीं आप दोनों का रिस्ता long distance है guys अलग-अलग city से हो, state से हो या फिर country से हो guys My day is not complete If I don't tell you I love you तो आपके पार्टनर आपको कह रहे है कि मेरा दिन complete नहीं होता है जब तक मैं आपको I love you ना बोल दो You are my today and all of my tomorrows मेरा आज हो और कल भी आप ही मेरे लिए रहोगे हमेशा आप ही मेरे लिए हो I am lost in you that no one can ever find me मैं आपके अंदर इतना ज़्यादा गूम हो जाना चाहता हूं या चाहती हूं कि कोई मुझे धून ना पाए I love you more and more everyday तो आपके पार्टनर आपको कहरे कि मेरा प्यार हर दिन आपको लिए बढ़ रहा है If you can't waiting me, so please move on तो आपके पार्टनर आपको कहरे कि आप मेरा इंतिजा नहीं कर सकते हो तो आप move on हो जाए मैंने अब मैं सिर्फ आपको यहां यही कहूंगी कि मैं किसी को भी कभी भी move on करने के लिए नहीं कहती हूं आपकी इंट्रिशन पावर आपको जो कुछ भी बताए इस तरह से ही आपको चलना है इस वज़े से मैं किसी को यह भी नहीं कहती हूं कि आप phone मत कीजिए message मत कीजिए अभी भी मैंने आपको बताए कि आप effort डालना बंद कीजिए लेकिन आपकी इंट्रिशन पावर जब आपको बताए कि आपको अभी message करना चाहिए phone करना चाहिए तब आप कर सकते हो क्योंकि हर एक की life में अपनी situation अलग होती है हर एक की situation अलग होती है guys तो चले यहां से देख लेते है guys arrogant तो आप अपने partner को समझते होंगे okay के वो घुसे वाले perfect तो आपके partner जैसे भी है आपको लगता है कि वो मेरे लिए perfect है right guys courageous तो यह तो आपकी energy है आप अभी भी उनके सामने ठीके होए हो और उनका इंतिजार कर रहे हो तो मतलब आपकी हिम्मत की दाद देने पड़ेगी guys okay adventure तो यह आपके partner हो सकते है या फिर आपको भी adventure पसंद है guys empathy तो guys आप दुनों ही मेनत हो guys okay बहुत से यह nature तो आपको आपके partner का भी ही हो सकता है guys जिस तरह से वो behavior करते हैं आपको तो लगता होगा कि बहुत ज्यादा अकड़ू है मैं जितना तुम्हें देखूं मन ये ना भरे ये song है guys okay आखे खुली हो या हो बन okay तुम ही हो मेरी आसकी अब तुम ही हो okay ये हम आ गए है कहां ये song है guys बहुत ही romantic song है guys okay कहते हैं जिसको महबत हो तुम okay तो ये है आपके reading अगर आपको अच्छे लगे हो तो मेरी चैनल को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब कर करकर जोड़ बताएं बाइगाइज कि युनिवेस टिवाइन पाइथी जिसका समय भी चूज के है उनकी आज की एनर्जी अपने पार्टनर को लेकर क्या है देहर मेट ओके स्ट्रेंद ओके इट अपको ओके टू ओफ ओके टू ओफ ओंड ओके अब्टम प्रेक हमारे पास है गाइज दी चैरिएट ओके तो अब आपके पार्टनर की एनर्जी देखेंगे गाइज युनिवेस टिवाइन पाइथी जिसका समय भी चूज के उनके पार्टनर की आज की करम फिरिंग उनको लेकर क्या है ओके कौन कोपिया ओके डो टू स्पिरिट नाइस ओके दसन काईज आपके पार्टनर की एनर्जी तो बहुत ही ज्यादा अच्छी है स्ट्रॉम बार्निंग ओके बॉटम अप्टे टेक हमारे पास है गाईज ठोट चक्रार केंज़ सेमियल ओके तो प्रॉब्लम ही है गाईज तो गाईज आपके पार्टनर की करन्ट फिरिंग और आपकी दोनों की मैच करते हुए मैं बताऊंगी गाईज की आपके पार्टनर आपसे उम्र में ज़्यादा है काईज मतलब की बहुत ज़्यादा मैचियर भी होंगे और थोड़े अक्ड़ू और गमंडी भी होंगे मतलब हें काईज ओके ये जो मैं कॉलिटी बता रहे हूँ और आप जो उनको बहुत ज़दा care करते हो बहुत ज़दा उनका ध्यान रखते हो ये सब कुछ उनको बहुत ही बढ़िया लगता है बहुत ही अच्छा रखता है प्यारा लगता है और जबसे आप उनकी life में आई हो guys उनकी पूरी life ही बदल गई है आप देख रहे हुगाईस हमारे पास कौनो कोपिया रोटो स्पिरिट दे सन जब से आप उनकी लाइब में आये हो वो हमेसा खोश रहते है उनके चेहरे पर हर रोज एक स्माइल होती है और वो भी आपको लेकर वो हर रोज आपको सोचना पसंद कते है आपके साथ रहना पसंद कते है उनकी सोच में बस आप ही आप हो वो 24 आवर्ज आपके बारे में ही सोचते रहते है आपने उनकी पूरी दुनिया बदल दी है ओके और स्ट्रॉम बर्णिंग का कार्ड भी यही बता रहा है कि यह सारी अबर्ण साफी की वज़े से आई है उनकी लाइब में और आप आपके एनरजी यह है गाईज कि आप इंतजार कर रहे हूं कि आपके पार्टनर आपको लेकर क्या डिसेजन लेंगे और आपके पार्टनर की एनरजी तो देखो गाईज वो तो बहुत थीखोस है उन्हें बस यहां मैं आपको बता दू गाईज कि आपके पार्टनर एक डिवाइन टाइमिंग का इंतजार कर रहे है वो आपको लेकर अभी फैसला लेना नहीं चाहते है वो चाहते है कि मुझे जब फील हो कि मुझे अभी डिसेजन लेना चाहिए तब भी वो डिसेजन लेंगे और उनकी इंट्यूशन पाउर भी बहुत ज़्यादा तेज है वो डिवाइन टाइमिंग के आने के बाद ही आपको लेकर डिसेजन लेगी इस वज़े से वो चूप चाप अभी बैठे हुए है और 24 आवर आपके बारे में सोचते रहते है और बहुत ज़्यादा पोजिटिव सोते है और आपके एनरजी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल है आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है आप बहुत ज़्यादा बेचे नहीं महसुस कर रहे हो कि आपके पार्टनर आपको लेकर सोच तो सोच क्या रही मुझे भी पता तो चले लेकिन आपको किसी भी तरह से पता नहीं चल रहा है इस वज़े से आप सैड हो, दुखी हो और आपको बहुत ज़्यादा तकलिफ हो रही है कि ये कैसा मेरा पार्टनर है मेरे लिए मुझे कोई फॉन भी नहीं करता है मैसेज भी नहीं करता है मेरे बारे में सोचता तक भी नहीं है लेकिन गाईज वो आपको टेली पतिया आपके साथ बात करते है वो आपको एहसास देते है लेकिन आप उनके एहसास को सुन नहीं पा रहे हो ऐसा क्यों आप बहुत ज़रा स्टेस ले रहे हो गाईज इस वज़े से आप उनके एहसास को अपने अंदर नहीं ले पा रहे हो और उनको फील नहीं कर पा रहे हो तो प्लीज उनके लेकर positive सोचे तो आप भी उनके हैसास को सुन पाएंगे कि वो पूरी तरह आप भी को प्यार कते हैं आप भी के साथ आना चाहते है और यहां third party की बात की जाए तो यहां third party है आपके partner का डर उनका confidence level up and down होता रहता है इस वज़र से वो अभी आपको लेकर फैसला नहीं लेना चाहते है उनकी past life में जो उन्होंने सब कुछ देखा है उससे वो भूला नहीं पाए है काईस इस वज़र से वो अभी आपको लेकर कोई भी decision नहीं लेना चाहते है ओके तो मैं सिर्फ आपको यहां यही कहूंगी काईज कि यह डर यूनिवर्स उनको एक लेसन देगी इस वज़े से